आज जो आपके लिए जनकारी लाए हैं बहुत ही महतपूर्ण जनकारी है कि माता और पिता है ना माता पिता जो है गर में उनके दौरा अपनी कमाई से खरिदा हुआ संपत्ती माता पिता है अब वो कमाई से मान लेते हैं घर खर दे, प्लोट खर दे या बहुत कुछ गारी खर दे है ना बहुत कुछ जो है उनका अपने कमाई से किया हुआ है तो उस संपत्ती में जो बेटे हैं और बेटी का अधिकार होता है या नहीं होता है आप समझेंगे हैं बेटा अधिकार होगा की नहीं होगा लेकिन समझने बाली बात है कि इसका कानूनी नियम परकिरिया क्या है है ना अधिकार के अगर बात करेंगे तो इसका कानूनी नियम परकिरिया क्या है उसको समझना बेहर जरूरी है ठीक है तो चलिए समझते हैं देखिए संपत्ती दो तरगा होता है कि जब आप अपने के स्टेज पे रहते हैं तो एक होता है कि अगर मालदभ के पिता है कि उनको उनके पिता से मिला हुआ संपत्ती है है ना ये भी पिता है मतलब एक अच्छे बिजनसमेन है लेकिन इन्होंने भी बहुत सारे संपत्ती अर्जित कर लिए बहुत सारे पलोट अर्जित कर लिए बहुत सारे घर बना लिए है ना तो यह सब कुछ इन्होंने अर्जित कर ली अपने दम पे सिरी सी बात है अपनी कमाई से इनोंने खड़दा तो उस केस में उस केस में जो है जो इनके मतलब जो वनसज है उनको अधिकार मिलेगा के नहीं मिलेगा इस संपत्ती में ठीक है और मिलेगा तो कैसे मिलेगा ये सारा परक्रिया को समझेंगे तो देखें सबसे पहले अगर मा संपत्ती पैत्रिक हो पैत्रिक हो मतलब पुरुबज के द्वारा पिता को मिला हुआ है है ना पिता है और इनका जो संपत्ती है वो पैत्रिक है मतलब जो है इनके पिता के द्वारा इनको मिला हुआ ये जिवन में कुछ नहीं कर दे तो अब इनका बेटे बेटी को ये जो है ना बेटे बेटी को समान अधिकार मिलेगा बेटे बेटी को अधिकार समान मिलेगा और समझने बाली बात यहाँ पर यह है कि जो बेटे और बेटी हैं वो कानूनन भी अधिकार ले सकते हैं कानून में जाके अपना लगाई करके जो भी है तो वो वहां से भी अपना हक प्राप्त कर सकते हैं ये तरीका होता है एक यहां पर ये बात समझने वाली बात है कि अगर हमको पिता की संपत्ती पैतरिक है तो हम जो है कानून में जाके इसको आसानी से हासिल कर सकते हैं और उसमें जो हमको हिस्सा आपको दिया जाएगा वो समझना है कि उसमें जो आपको सेयर दिया जाएगा वो बराबर का दिया जाएगा मतलब क्या हुआ कि एक सेयर में पिता भी होगे एक में बेटा भी होगा और दूसरे में बेटी सेयर में इसको डिवाइड करके दिया जाएगा अगर पिता जीवित है अब प्ता अगर जीवित नहीं नहीं है तो समपत्ती में फिर तो पुरा-पुरा दो जो बेटा है बेटी है उनका अधिकार होना अगर पिता जिबित नहीं है तो चलिए और इसमें जो और समझने बाली बात है कि ये था पैतरिक संपत्ती की लेकिन अगर पिता का खरदा हुआ संपत्ती है ये पिता है और इन्होंने बहुत सारे प्लोट कर दे बहुत सारे घर कर दे ठीक है अब इसमें अगर बेटा फाइ हम देखे अभी ये हिंदू लौकी बात कर रहे हैं 2005 जो है उत्रा अधिकार अधिनियम पारित किया गया था जिसमें बेटियों को भी जो है तो समान रूप से अधिकार देने के लिए का गया था है ना तो इस केस में लेकिन फिर भी अगर पिता ने अपनी कमाई से संपत्ति क और जित किया है तो आप अगर पिता नहीं देना चाहे उससे आपको वो जिवित है और वो चाहे कि वो उसमें आपको जो है हक नहीं देना अगर चाहे तो वो उसके लिए स्वतंत्र है उनकी वो निजी संपत्ती है तो वो नहीं भी दे सकते हैं आप कानून में जाके भी उस स अरजित की हुई संपत्ती अगर उनकी कमाई से अरजित की हुई संपत्ती है तो आप उसमें जो है कानूनन अपना हिस्सा उनके जिवित में रहते हुए नहीं ले सकते हैं अगर रही बात दूसरी की अगर वो जिवित हैं और वो चाहें किसी तीसरे को एक तरह से वसियत देना या वो ही है उसको देना मतलब दोनों उनके जो वनसज हैं उसको छोड़के किसी और को देना तो उसके लिए भी वो स्वतंत्र हैं आप कुछ नहीं कर पाएंगे अगर वो उनकी अपनी नीजी प्रूपर्टी है अपने कमाई सी खर दीवे प्रूपर्टी है हार ये सारा बात पैतरिक संपत्ती के लिए लागू नहीं होता है ये सारा बात पैतरिक संपत्ती के लिए लागू नहीं होता है लेकिन जो उनके द्वारा अरजित की हुई संपत्ती है उसके लिए पूरा पूरा लागू होता है है ना तो इसलिए ये जो है यह कानून यह इसका नियम है और प्रक्रिया है अब देखिए इसमें समझने बाली बात ये है कि अगर पिता के द्वारा अरजित की हुई संपत्ती है और पिता की मिर्त्यू हो गई हो है ना पिता के द्वारा अरजित की हुई संपत्ती है पिता के द्वारा ये अरजित की हुई संपत्ती ह बहुत सारे प्लॉट हैं घर हैं अब जो है पिता की मित्य हो गई हो तब इसमें समझने बाली बात ये है कि इसमें है बेटा बेटी और वो जो है एक वहाँ पे विदवा होगी जो उनकी माँ होगी तो तीनों को समान अधिकार में कोट के द्वारा डिभाइड करके यहां पे मिलेगा है ना यहां पे यह समपत्ती का हक जो है एक तरह से बराबर रूप में अगर पिता के द्वारा अरजित की हुई है पिता के नाम पे है तो उसमें मा का भी एक सेयर होगा एक बेटे का भी हो आप कानूनन उसको उस तरीके से ले सकते हैं लेकिन अगर अमालतें पिता जिवित हैं तो ये काम आप कता ही नहीं कर सकते हैं अगर वो पिता इसके लिए सुतंत हैं गर वो देना चाहे तो दे सकते हैं नहीं देना चाहे तो वो नहीं देंगे फिर है ना आप उसको कानूनन नहीं ले सकते हैं अब इसमें एक बार चल के आती है कि आपके मन में ऐसा सवाल होता होगा है कि पिता के नाम संपत्ती अगर है है ना पिता के नाम अगर संपत्ती है हम बेटा है तो हम उसको बेच सकते हैं नहीं रजिस्टरी कर सकते हैं नहीं लेटा है तो अगर आप ऐसा कर पिता की अरजित की हुई संपत्ती है पिता के द्वारा खड़ी गई संपत्ती है आप माल लेते हैं ठीक है वनसज बनके उसको बेज देते हैं रेजिस्ट्री हो जाता है लेकिन वो फरजी रेजिस्ट्री कहलाएगा मतलब वो रेजिस्ट्री लीगल नहीं होगा वो फरजी ह होगा पिता चाहेंगे तो उसको फिर cancel करा सकते हैं उसका दाकिल खार्ज नहीं होगा तो वह यानि हो जाएगा फरजी जमीन का Registry मतलब फरजी property Registry हो जाएगा वह तो यह चीज भी यहां पे समझना जरूरी है कि पिता अगर पिता के नाम पे हैं लेकिन इसी चीज को अगर ऐसे देखाई चाहिए कि अगर समपत्ती पैत्रिक हो है ना मतलब पुरबज के द्वारा पैत्रिक समपत्ती हो पैत्रिक हो और पिता भी जिवित है और उसके अलावा बेटे बेच दिया जाता है registry हो जाता है तो ये फर्जी जमीन registry नहीं होगा ये रिष्टी होगा वैलिड होगा है ना इसलिक वो पैत्रिक संपत्ती है और उसमें उस बेटे का भी अधिकार है और ये जो कुछ लौ है बेटे का भी अधिकार है बेटी का भी अधिकार है और ये कुछ जो कानून हम बात कर रहे हैं हिंदू को ये लागव होता है, मुस्लिम लौ थोरा सा डिफरेंट है, ठीक है, और थोरे से डिफरेंट डिफरेंट अगर जो भी होगें, वो हम उसकी भी चर्चा करेंगे, क्या हंतर है, लेकिन बहुत हद तक लागव भी होता है, ठीक है, तो ये यहाँ पे समझने वाली बा ठीक है, पिता जिवित है, दोनों के समें हम भी बात कर रहें, पिता जिवित है, और अगर वो उसके पिता एकसन लेंगे, उनके नाम पे सा, उनका अरजित की वी समपत्ती है, तो फरजी रिष्टी हो जाएगा, उस जमीन का कभी भी दाकिल खारिज भी नहीं होगा, उस ज समपत्ती पैत्री को, बेटी भी उसकेस में बेश सकती है, जब समपत्ती पैत्री को, तो ये जो सवाल है, अब अगर महलत है, पिता नहीं है, ठीक है, अब एक सवाल यहाँ पर उठता है, कि पिता नहीं है, तो उसकेस में क्या होता है, देगे, पिता नहीं है, तो हम आपक इनके 2 संतान थे बेटा बेटी था था बेटी तो अब इसको तीन हिस्से में मैंने बताया आपको बार दिया जाता है आप समझ सकते हैं कि इसको बेशने का हकधार कौण कौण है मतलब वो भी उसको अपना सेर्च बेश सकती है तो यह यहाँ पर जो है अब ये सारे हकदार हो आज़ा करते हैं वीडियो अच्छा लगा होगा वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक जरूर कर दें चैनल को पहली बार देख रहें सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन है उसको जरूर दबा लेजिए मिलते हैं अगले वीडियो